जय हिंद दोस्तों, welcome to today exam classes. दोस्तों इस वीडियो में हम रीट भर्ती परीक्षा 2021 के लिए राजस्थान के कला संस्कृति और अन्य मोस्ट इंपोर्टेंट क्वेश्चन आंसर याद करेंगे, जो आपके रीट भर्ती परीक्षा के लिए बहुत ही मोस्ट इंपोर्टेंट क्वेश्चन आंसर हैं। अगर दोस्तों आप भी रीट भर्ती परीक्षा की तैयारी कर रहे हैं तो इस वीडियो को लास्ट तक जरूर देखें और राजस्थान के कला संस्कृति और अन्य मोस्ट इंपोर्टेंट क्वेश्चन आंसर को जरूर याद करें, क्योंकि दोस्तों ये सभी प्रश्न हैं जो आपके रीट भर्ती परीक्षा के एग्जाम में बार बार रिपीट होने वाले प्रश्न भी हैं और आपके रीट भर्ती परीक्षा के नए सिलेबस में भी ये सभी सवाल शामिल हैं। इसलिए दोस्तों इन सभी सवालों को आप जरूर याद करें। और दोस्तों इस वीडियो के लास्ट में एक सवाल अभ्यास के तौर पर आपसे भी पूछा गया है, जिसका जवाब आपको कमेंट बॉक्स में लिखकर बताना है। इसलिए दोस्तों इन सभी सवालों को आप पहले जरूर याद करें। तो चलिए देखते हैं पहला क्वेश्चन। पहला सवाल है, राजस्थान की मानक बोली के रूप में प्रसिद्ध बोली कौन सी है? मालवी, हाड़ौती, मेवाड़ी या फिर मारवाड़ी? तो इस सवाल का सही जवाब देगा ऑप्शन डी यानी मारवाड़ी बोली है जो राजस्थान की मानक बोली के रूप में प्रसिद्ध है। और मारवाड़ी बोली है जो पश्चिमी राजस्थान के साथ ये राज्य की सर्वाधिक क्षेत्र में बोले जाने वाली भी बोली है। कौन सी बोली? मारवाड़ी बोली, जो राजस्थान की मानक बोली के रूप में प्रसिद्ध है। अगला नेक्स्ट दूसरा क्वेश्चन है, राजस्थान में ब्लू पॉटरी का सर्वाधिक विकास किसके शासनकाल में हुआ था? सवाई जयसिंह, मान सिंह प्रथम, राम सिंह द्वितीय या फिर प्रताप सिंह? तो दोस्तों इस सवाल का सही जवाब देगा ऑप्शन सी यानी राम सिंह द्वितीय के शासनकाल में ब्लू पॉटरी कला का सर्वाधिक विकास हुआ था। किसके शासनकाल में? राम सिंह द्वितीय के काल में। और ब्लू पॉटरी है जो जयपुर के सांगानेर की एक प्रसिद्ध ब्लू पॉटरी कला है। अगला नेक्स्ट तीसरा क्वेश्चन है, किस नृत्य में लश्करिया, बींद, रसाला तथा रम रंग मारिया गीत गाए जाते हैं? कच्ची घोड़ी, चरी नृत्य, तेरहताली नृत्य या चक्री नृत्य? तो दोस्तों इस सवाल का सही जवाब देगा ऑप्शन ए यानी कच्ची घोड़ी नृत्य है, जिसमें लश्करिया, बींद, रसाला तथा रंगमारिया गीत गाए जाते हैं। नेक्स्ट चौथा क्वेश्चन है, मुहर्रम के अवसर पर प्रयोग में लाया लिया जाने वाला प्रसिद्ध वाद्य यंत्र कौन सा है? नगाड़ा, ताशा, मांदल या फिर मंजीरा? तो इस सवाल का सही जवाब देगा ऑप्शन बी यानी मुहर्रम के अवसर पर प्रयोग में लिए जाने वाला प्रसिद्ध वाद्य यंत्र है जो ताशा वाद्य यंत्र हैं, जिनको मुस्लिम समाज के लोग बजाते हैं। किस समाज के लोग बजाते हैं ताशा को? मुस्लिम समाज के। और ये किस अवसर पर? मुहर्रम के अवसर पर बजाया जाने वाला प्रसिद्ध वाद्य यंत्र है।
नेक्स्ट पांचवा क्वेश्चन है, केले के पत्तों की सांझी के लिए प्रसिद्ध मंदिर हैं। द्वारिकाधीश मंदिर, श्रीनाथ जी का मंदिर, जगत शिरोमणि का मंदिर या सांवरिया जी का मंदिर। तो दोस्तों इस सवाल का सही जवाब देगा ऑप्शन बी यानी श्रीनाथ जी का मंदिर है जो केले के पत्तों की साजी के लिए प्रसिद्ध मंदिर है। अगला नेक्स्ट छठा क्वेश्चन है, दिलवाड़ा के जैन मंदिर में सम्मिलित नहीं है। विमलसा मंदिर, पीतलहर आदिश्वर मंदिर या खरतवर वसई मंदिर या लाल वसई मंदिर। तो इस सवाल का सही जवाब देगा ऑप्शन डी यानी लाल वसई मंदिर है जो दिलवाड़ा के जैन मंदिर में सम्मिलित नहीं है, जबकि दिलवाड़ा के जैन मंदिर में विमलसा का मंदिर भी शामिल है, पीतलसर आदिश्वर के भी मंदिर शामिल है और खर्त वसई मंदिर भी शामिल है, जबकि लाल वसई मंदिर है जो दिलवाड़ा के जैन मंदिर में सम्मिलित नहीं है। नेक्स्ट सातवां क्वेश्चन है, ऐतिहासिक प्रमाणों, दस्तावेज पत्रों, मुगल फरमानों एवं हस्तचित्रित तस्वीरों के एल्बम के अध्ययन हेतु संग्रहण स्थित कहाँ है? बीकानेर संग्रहालय बीकानेर, राजस्थान राज्य अभिलेखागार बीकानेर, खेतड़ी महल झुंझुनू, चंद नंदन महल जोधपुर। तो इस सवाल का सही जवाब देगा ऑप्शन बी यानी राजस्थान राज्य अभिलेखागार बीकानेर में राजस्थान के ऐतिहासिक प्रमाणों, दस्तावेज पत्रों या मुगल फरमानों एवं हस्तचित्रित तस्वीरों के एल्बम के अध्ययन हेतु संग्रहण है वो कहाँ पर है? राजस्थान के बीकानेर में, जिसका नाम है राजस्थान राज्य अभिलेखागार। नेक्स्ट आठवां क्वेश्चन है, मेवाड़ में स्थित एकलिंगनाथ जी का मंदिर किस संप्रदाय से संबंधित है? कपालिक, लकुलिश नाथ और या सिंध। तो दोस्तों इस सवाल का सही जवाब देगा ऑप्शन बी यानी मेवाड़ में स्थित एक लाख एकलिंगनाथ जी का मंदिर है जो लकुलिश संप्रदाय से संबंधित हैं। किससे? लकुलिश संप्रदाय से संबंधित हैं। और कौन सा मंदिर? एकलिंगनाथ जी का मंदिर। नेक्स्ट नवा क्वेश्चन है, मारवाड़ में छेड़छाड़ के लोक देवता के रूप में किसे पूजा जाता है? संत मावजी, देव बाबा, इलोजी या फिर मलीनाथ जी। तो दोस्तों इस सवाल का सही जवाब देगा ऑप्शन सी यानी इलोजी देवता हैं, लोक देवता, जिनको मारवाड़ में छेड़छाड़ के रूप में पूजे जाते हैं। और इलोजी का मंदिर है वो जैसलमेर राज्य में, सॉरी जैसलमेर जिले में स्थित है। कहाँ पर है इलोजी का मंदिर? जैसलमेर में, जिन्हें छेड़छाड़ के लोक देवता के रूप में पूजे जाते हैं।
अगला नेक्स्ट दसवां क्वेश्चन है, राजस्थान में कपिल मुनि का मेला कोलायत में कब भरता है? चैत्र माह में, भादवा माह में, कार्तिक पूर्णिमा में या फिर फाल्गुन माह में? तो दोस्तों इस सवाल का सही जवाब देगा ऑप्शन सी यानी कार्तिक पूर्णिमा में राजस्थान में कपिल मुनि का मेला कोलायत में भरा भरता है। नेक्स्ट ग्यारहवा क्वेश्चन है, किस नदी को ऋग्वेद में सबसे पवित्र नदी माना गया है? सरस्वती, यमुना, गंगा या फिर इनमें से कोई नहीं? तो दोस्तों इस सवाल का सही जवाब देगा ऑप्शन ए यानी सरस्वती नदी है जिनको ऋग्वेद में सबसे पवित्र नदी माना गया है। नेक्स्ट बारहवा क्वेश्चन है, सिकंदर महान के आक्रमण के कारण पंजाब से राजस्थान में स्थानांतरण करने वाली जातियां थी शिवी, अर्जुनाई या यदय, मालव या या फिर सभी। तो दोस्तों ये सभी जातियां थी शिवी, अर्जुनाई, वैद्य या मालव, जो सिकंदर महान के अकबर आक्रमण के कारण पंजाब से राजस्थान में स्थानांतरण करने वाली जातियां थी। कौन कौन सी जातियां थी? शिवी, अर्जुनायन, योद्धे या फिर मालव। ये सभी जातियां थी जो सिकंदर महान के आक्रमण के कारण पंजाब से राजस्थान में आई थी। नेक्स्ट तेरहवा क्वेश्चन है, राजस्थान में खेलों के विकास के लिए नेहरू युवा केंद्र की स्थापना कब हुई थी? ग्यारह नवंबर उन्नीस सौ बहत्तर, बारह नवंबर उन्नीस सौ बहत्तर, तेरह नवंबर उन्नीस सौ बहत्तर या फिर चौदह नवंबर उन्नीस सौ बहत्तर। तो इस सवाल का सही जवाब देगा ऑप्शन डी यानी चौदह नवंबर उन्नीस सौ बहत्तर को राजस्थान में खेलों के विकास के लिए नेहरू युवा केंद्र की स्थापना हुई थी। कब हुई थी? चौदह नवंबर उन्नीस सौ बहत्तर को। नेक्स्ट अगला चौदहवा क्वेश्चन है, राजस्थान में अर्जुन पुरस्कार के सम्मान में कौन सा पुरस्कार दिया जाता है? महाराणा प्रताप पुरस्कार, द्रोणाचार्य पुरस्कार या गुरु वशिष्ठ अवार्ड या अर्जुन पुरस्कार। तो दोस्तों इस सवाल का सही जवाब देगा ऑप्शन ए यानी राजस्थान में अर्जुन पुरस्कार के सम्मान में महाराणा प्रताप पुरस्कार दिया जाता है। अगला नेक्स्ट पंद्रहवा क्वेश्चन है, राजस्थान सरकार ने खेल रत्न पुरस्कार की स्थापना कब की थी? उन्नीस सौ बारानवे में, उन्नीस सौ तिरानवे में, उन्नीस सौ चौरानवे या फिर उन्नीस सौ पंचानवे में? तो इस सवाल का सही जवाब देगा ऑप्शन सी यानी साल उन्नीस सौ चौरानवे में राजस्थान सरकार ने खेल रत्न पुरस्कार की स्थापना की थी। अगला नेक्स्ट सोलहवां क्वेश्चन है, राजस्थान के लिम्बाराम ने किस खेल में अंतर्राष्ट्रीय ख्याति प्राप्त की थी? लॉन टेनिस, टेबल टेनिस, तीरंदाजी या फिर तैराकी में? तो इस सवाल का सही जवाब देगा ऑप्शन सी यानी तीरंदाजी में राजस्थान के लिम्बाराम ने अंतर्राष्ट्रीय ख्याति प्राप्त की थी। किस खेल में? तीरंदाजी में।
अगला नेक्स्ट सत्तरवां क्वेश्चन है, राजस्थान में सती प्रथा सर्वप्रथम कन्या वध रोकने का प्रयास किसने किया, कहाँ किया गया था? उदयपुर में, बीकानेर में, जयपुर में या फिर जोधपुर में? तो इस सवाल का सही जवाब देगा ऑप्शन सी यानी राजस्थान में सती प्रथा सर्वप्रथम कन्या वध रोकने का प्रयास है वो जयपुर में किया गया था। अगला नेक्स्ट अठारहवां क्वेश्चन है, राजस्थान के एकीकरण के सप्तम चरण में किन क्षेत्रों को सम्मिलित किया गया था? जयपुर, अजमेर तथा आबू, मत्स्य संघ या फिर सिरोही? तो इस सवाल का सही जवाब देगा ऑप्शन बी यानी अजमेर तथा आबू हैं जिसको राजस्थान के एकीकरण के सप्तम चरण में सम्मिलित किया गया था। कौन से चरण में? सप्तम चरण। और कौन से क्षेत्र? अजमेर तथा आबू में। और राजस्थान के एकीकरण है वो सात चरणों में पूरा हुआ था। जो अंतिम चरण है वो अजमेर तथा आबू वाला चरण माना गया है। नेक्स्ट उन्नीसवां क्वेश्चन है, राज प्रमुख के पदों को राज्यपाल का पदनाम दिया गया था साल उन्नीस सौ सैंतालीस में, उन्नीस सौ उनपचास में, उन्नीस सौ पचास ईस्वी में या फिर उन्नीस सौ छप्पन ईस्वी में? तो इस सवाल का सही जवाब देगा ऑप्शन डी यानी साल उन्नीस सौ छप्पन ईस्वी में राज प्रमुख पद के को राज्यपाल का पदनाम दिया था। नेक्स्ट क्वेश्चन है बीसवा, व्रत राजस्थान का प्रधानमंत्री कौन था? मुकुल भाई भट्ट, जयनारायण व्यास, हीरालाल शास्त्री या माणिक्यलाल वर्मा? तो इस सवाल का सही जवाब देगा ऑप्शन सी यानी हीरालाल शास्त्री हैं जो व्रत राजस्थान के प्रधानमंत्री थे। अगला नेक्स्ट इक्कीसवां क्वेश्चन है, राजस्थान के भौगोलिक क्षेत्र को राजस्थान नाम कब दिया गया था? पंद्रह अगस्त उन्नीस सौ सैंतालीस को, एक नवंबर उन्नीस सौ छप्पन को, आठ मार्च उन्नीस सौ पचास को या फिर पच्चीस मार्च उन्नीस सौ छप्पन को? तो दोस्तों इस सवाल का सही जवाब देगा ऑप्शन बी यानी एक नवंबर उन्नीस सौ छप्पन को राजस्थान के भौगोलिक क्षेत्र को राजस्थान नाम दिया गया था। नेक्स्ट बाईसवां क्वेश्चन है, राजस्थान के राजनीतिक एकीकरण की प्रक्रिया शुरू कब हुई थी? साल उन्नीस सौ अड़तालीस ईस्वी में, साल उन्नीस सौ उनपचास ईस्वी में, साल उन्नीस सौ पचास ईस्वी में या फिर साल उन्नीस सौ इक्यावन ईस्वी में? तो इस सवाल का सही जवाब देगा ऑप्शन ए यानी साल उन्नीस सौ अड़तालीस ईस्वी में राजस्थान की राजनीतिकरण एकीकरण की प्रक्रिया शुरू हुई थी।
अगला नेक्स्ट तेईसवां क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन सा स्थल राजस्थान में अठारह सौ सत्तावन की क्रांति का केंद्र नहीं था? अजमेर, नीमच, औवा या फिर जयपुर। तो दोस्तों इनका सही जवाब कौन सा है उसको ये कमेंट में आपको लिखकर बताना है। तो दोस्तों सवाल क्या है एक बार फिर से देख लीजिए, निम्नलिखित में से कौन सा स्थल राजस्थान में अठारह सौ सत्तावन की क्रांति का केंद्र नहीं था? तो दोस्तों इस सवाल का सही जवाब कौन सा है वो आप कमेंट में जरूर लिखिए। अगला नेक्स्ट चौबीसवां क्वेश्चन है, राजस्थान के विख्यात इतिहासकार जो एक समाज सुधारक भी थे, मानकरण शारदा, जमनालाल बजाज, हरिविलास शारदा, सी के एफ वाल्टेयर। तो इस सवाल का सही जवाब देगा ऑप्शन सी यानी हरविलास शारदा हैं, जो राजस्थान के एक विख्यात इतिहासकार थे और एक समाज सुधारक भी थे। अगला नेक्स्ट अंतिम पच्चीसवां क्वेश्चन है, राजस्थानी रियासतों में सबसे पहले किस रियासत में प्रजामंडल की स्थापना हुई थी? मेवाड़ प्रजामंडल में, अलवर, जयपुर या फिर प्रतापगढ़। तो दोस्तों इस सवाल का सही जवाब देगा ऑप्शन सी यानी जयपुर में राजस्थानी रियासतों में सबसे पहले जयपुर रियासत में प्रजामंडल की स्थापना हुई थी। तो दोस्तों ये थे Rajasthan gk के कुछ मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आंसर जो आपकी रीट भर्ती परीक्षा के लिए बहुत ही मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन थे। उम्मीद करता हूँ ये सभी सवाल आपको अच्छे से याद हो गए होंगे। अगर याद हो गए तो इस वीडियो को लाइक जरूर करें, चैनल को भी जरूर सब्सक्राइब करें। और दोस्तों इन सभी सवालों का पीडीएफ है वो आप हमारे टेलीग्राम ग्रुप से भी डाउनलोड कर सकते हैं। टेलीग्राम ग्रुप का लिंक है आपको हमारी इस वीडियो की डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, जहां से आप टेलीग्राम ग्रुप को ज्वाइन कर लीजिए और इन सभी सवालों का पीडीएफ भी वहां पे आपको मिल जाएगा। और हम मिलते हैं अगली वीडियो के साथ, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।